दोस्तों, मैंने पिछला वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि सफ़ेद बालों को काला करने के लिए सबसे अच्छी तुरई कौन सी होती है। मुझे बहुत सारे सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट की है कि मैं recipe बताऊं कि सफ़ेद बालों के लिए तुरई को किस तरह से कुक करना चाहिए और उसके छिलकों का इंटेक कैसे करें। तुरई को हम रॉ फॉर्म में नहीं खा सकते हैं। कच्ची तुरई को सलाद के रूप में खाने में वो बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेगी। और तुरई की सब्जी को अगर छिलकों के साथ में बनाया जाए तो उसकी सब्जी भी टेस्टी नहीं लगती है। ऐसे तो तुरई की सब्जी बनाना बहुत ही आसान होता है और आप सभी लोगों को तुरई की सब्जी बनानी भी आती होगी, लेकिन सफ़ेद बालों के लिए तुरई का सेवन करना हो तो कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना ज़रूरी होता है ताकि हमें तुरई के सारे पोषक तत्व मिल सकें। अक्सर सभी लोग तुरई की सब्जी बनाते समय एक गलती कर देते हैं कि तुरई के छिलकों को फेंक देते हैं। तुरई के छिलके भी पोषक तत्वों से भरे होते हैं, इसीलिए safed balon ko kala karne ke liye turai और तुरई के छिलकों का सेवन भी करना ज़रूरी होता है। आज मैं आप लोगों को तुरई की सब्जी और तुरई के छिलकों की चटनी बनाने का तरीका बता रही हूँ। मैंने पूरी कोशिश की है कि इन्हें कम मसालों में पकाऊं और इन्हें ओवरकुक ना करूं, क्योंकि तुरई को ओवरकुक करने से उसके पोषक तत्व कम हो जाते हैं, फिर वो सफ़ेद बालों में इतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं पहुंचाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने आधा किलो प्लेन वाली तुरई ली है। अगर आपके यहाँ प्लेन वाली तुरई नहीं मिलती है तब आप धारी वाली तुरई ले सकते हैं। सबसे पहले तुरई को अच्छी तरह से धो लेंगे, क्योंकि इसके छिलकों को भी हमें इस्तेमाल करना है, इसीलिए इसे पानी से अच्छी तरह से धो लेना। मैंने सारी तुरई को अच्छी तरह से धोकर रख लिया है। अब तुरई के दोनों सिरों को काटकर अलग कर देंगे और इसका छिलका हटाकर अलग रख लेंगे। छिलका थोड़ा मोटा हटाना। ये मैंने सारी तुरई को छील लिया है और इनके छिलकों को अलग रख लिया है। अब छिली हुई तुरई को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट देना। तुरई के फ्लैश को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दिया है। अब गैस पर एक पैन रखेंगे। पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। आप तुरई की सब्जी देसी घी में भी बना सकते हैं। मैंने कोल्ड प्रेस ग्राउंडनट ऑयल लिया है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा तो उसमें थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। जीरा पक जाएगा तो थोड़ी सी हींग डाल देंगे। अब कटी हुई तुरई डाल देंगे। इसे थोड़ा सा स्टर कर लेंगे।
अब इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे। ध्यान रखना कि नमक कम ही डालना है क्योंकि ये पकने के बाद काफ़ी कम हो जाती है। अब थोड़ा स्टर कर लेंगे ताकि सारे मसाले और नमक इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। फिर इसे तुरंत ढक देंगे और फ्लेम को मीडियम ही रखना है। अब इसे दो से तीन मिनट तक ही पकाना है। फिर खोलकर चेक कर लेना कि ये पकी है या नहीं। ये बहुत ही जल्दी पक जाती है। अब ये पक चुकी है, गैस बंद कर देंगे। हमारी तुरई की कम मसालों में पकी हुई ये सब्ज़ी तैयार है। इसे हमने ओवर कुक नहीं किया है और इसे हमने ढककर पकाया है। इसे पकने में मुश्किल से तीन चार मिनट ही लगे हैं। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी है। अब बनाते हैं इसके छिलकों की चटनी। सबसे पहले इसके छिलकों को रफली छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अब एक प्लेट में मैंने दस बारह लहसुन की कलियों को छीलकर रखा है और थोड़े से कड़ी पत्तों को धोकर रखा है और तीन हरी मिर्ची को धोकर उसकी डंठल हटाकर रख दी है। हरी मिर्ची आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और थोड़ी सी अदरक को छीलकर धोकर उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर रखा है। अब गैस ऑन करेंगे, गैस पर पैन रखेंगे, पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जीरा पक जाएगा तो इसमें साबुत लहसुन, हरी मिर्ची, कड़ी पत्ता डालेंगे और इसे स्टर करेंगे ताकि लहसुन मिर्ची फ्राई हो जाएं। लहसुन थोड़ा सा लाल होने लगा है, हरी मिर्ची भी थोड़ी फ्राई हो चुकी है। अब इसमें कटी हुई अदरक डालेंगे और थोड़ा स्टर कर लेंगे। और अब इसमें तुरई के छिलकों को डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक भी डालकर इसे थोड़ा स्टर कर लेंगे ताकि नमक अच्छी तरह से मिल जाए। फिर पैन को ढककर दो मिनट के लिए पकाएंगे। हमें छिलकों को बहुत ज़्यादा नरम नहीं करना है, सिर्फ उनका कच्चापन ही ख़त्म करना है। मैंने ऑलमोस्ट तीन मिनट तक इसे पकाया है। ये थोड़े से सॉफ्ट भी हो गए हैं और इसका कच्चापन भी निकल गया है। अब गैस बंद कर देंगे और इन्हें ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे।
अब ये ठंडे हो चुके हैं, इसे ब्लेंडर जार में डालकर पीस लेंगे। पीसते टाइम आप इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं ताकि इसका बारीक पेस्ट बन जाए। ये देखिए, ये बारीक पीस गया है और हमारी तुरई की छिलकों की चटनी तैयार हो गई है। ये तुरई के छिलकों की चटनी तुरई की सब्जी से भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इस तरह से आप तुरई और इसके छिलकों का सेवन कुछ महीनों तक लगातार करें। साथ ही डेली दो आंवला किसी भी फॉर्म में खाना और डेली व्यायाम करना, आपके सिर के, दाढ़ी के, आईब्रोज के बाल गहरे काले होने लगेंगे। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर डेली दो आंवला खाने लगे हैं, जिसका उन्हें बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। लेकिन जब उनके सारे बाल काले हो जाएंगे तब मैं आप लोगों के साथ उनकी सक्सेस स्टोरी शेयर करूंगी। मुझे कमेंट में आप बताना कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मुझे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझसे जुड़े रहने के लिए मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू।